आज हम सीखेंगे बीजीय व्यंजकों का विभाजन, जिसमें हम बहुपद को एक अन्य बहुपद से विभाजित करना सीखेंगे। अब तक हम एक पदी को अन्य एक पदी से भाग देना और इसी तरह बहुपद को एक एक पदी से भाग देना सीख चुके हैं। चलिए अब जानते हैं कि किसी बहुपद को एक अन्य बहुपद से कैसे भाग देते हैं। मान लीजिए हमें इस विभाजन का परिणाम ज्ञात करना है। विचार कीजिए इसका परिणाम हम कैसे ज्ञात करेंगे। चलिए हम बताते हैं। सबसे पहले हम भाज्य यानी डिविडेंड और भाजक यानी डिवाइजर को अंश बटे हर के रूप में लिखेंगे। फिर हम अंश और हर दोनों को उनके गुणनखंडों के रूप में लिखेंगे। जैसे यहाँ अंश में तीन एक्स सभी पदों में उभयनिष्ठ है, इसलिए इसे हम इस प्रकार लिख सकते हैं। अब क्या आप बता सकते हैं इस बहुपद का गुणनखंडन क्या होगा? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। हम मध्य पद का विभाजन करके, यानी इस सर्वसमिका का प्रयोग करेंगे। यहाँ बीच के पद एक x को इस प्रकार विभाजित करके x का वर्ग ऋण तीन एक्स धन चार एक्स ऋण बारह इसके गुणनखंड प्राप्त कर सकते हैं। अब इन्हें इस प्रकार लिखा जा सकता है। इसी तरह हम हर को भी गुणनखंडों के रूप में तीन गुणा कोष्ठक में x धन चार लिखेंगे। हम देखते हैं कि गुणनखंड तीन और x धन चार अंश और हर दोनों में उभयनिष्ठ है, इसलिए हम इन्हें काटेंगे। इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा x गुणा कोष्ठक में x ऋण तीन यानी x का वर्ग ऋण तीन x। सात ए की घात चार धन इक्कीस ए की घात तीन ऋण सत्तर ए की घात दो विभाजित सात ए ऋण पैंतीस का परिणाम स्वयं ही ज्ञात कीजिए। तो आज हमने सीखा बीजीय व्यंजकों का विभाजन, जिसमें हमने बहुपद को एक अन्य बहुपद से विभाजित करना सीखा। अगले वीडियो में हम बीजीय व्यंजकों के विभाजन से जुड़े कुछ दिलचस्प उदाहरण देखेंगे।